Hello and welcome back. Market में आज हमने एक अच्छा पॉजिटिव सेशन देखा है। निफ्टी में हमने करीब डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास की बढ़त देखी और बैंक निफ्टी में भी करीब तीन सौ पॉइंट के आसपास की बढ़त हमने देखी। uh, लेकिन दो स्टॉक्स ऐसे थे जिसमें आज खास तौर पे एक्शन दिखा गया। uh, तो पहला स्टॉक है, इनफैक्ट दोनों ही स्टॉक आज जो डिस्कस करेंगे वो ऑटो सेक्टर के ही है, महिंद्रा एंड महिंद्रा और मारुति। तो पहले महिंद्रा एंड महिंद्रा देख लेते हैं। महिंद्रा एंड महिंद्रा में हमने आज करीब साढ़े चार परसेंट के आसपास का एक अच्छा अपमूव देखा है और जिस तरह का एक, एक पॉजिटिव मोमेंटम इसमें बना हुआ सुबह से ही देखने को मिला, तो वो कहीं ना कहीं दिखा रहा था कि ये सस्टेन होगा, क्योंकि पिछले तीन चार दिन से ये स्टॉक कंसिस्टेंटली कंसोलिडेट कर रहा था nine eighty, nine nine eighty, nine ninety इस रेंज में, और एक अच्छा बेस बिल्डिंग बना के वहाँ से फिर पिछले तीन चार दिन के जो मेजर हाइस थे उसको सरपास करके आज ये स्टॉक ऊपर सस्टेन होने में कामयाब हुआ है। तो नियर टर्म में लगता है कि ये 980 के आसपास एक बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्टॉक के लिए बना रहेगा और on the higher side around thousand fifty five, thousand sixty ये एक रेजिस्टेंस बना रहेगा स्टॉक के लिए, जहाँ पे प्रीवियसली एक रेजिस्टेंस स्टॉक ने फेस किया था इस जून मंथ के शुरुआत में। तो thousand fifty five, thousand sixty ये एक रेजिस्टेंस इमीडिएट बना रहेगा, उसको सरपास करने का भी दमखम ये स्टॉक में लगता है, क्योंकि जिस तरह से इसके मल्टीपल एवरेजेस का सेटअप है तो वो कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी दिखा रहा है, जबकि मार्केट ने इतना, इतना ज़बरदस्त करेक्शन देखा है पिछले कुछ दिनों में, तो काफ़ी सारे स्टॉक्स में एक निगेटिव सेटअप बन चुका है ट्रेंड वाइज के लीजिए या ओवरऑल पैटर्न वाइज। लेकिन कुछ स्टॉक सिलेक्टेड ऐसे जिसमें एक पॉजिटिव फॉर्मेशन अभी भी बना हुआ है, तो उसमें से एक महिंद्रा एंड महिंद्रा है। तो महिंद्रा एंड महिंद्रा में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये थाउजेंड फिफ्टी फाइव सिक्सटी का रेजिस्टेंस टेस्ट करेगा और हो सकता है उसके आगे भी ये शायद चले, क्योंकि एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम इसमें क्लियरली विजिबल है। और on the lower side near term में इसके लिए जो सपोर्ट बनेगा वो करीब 980 के आसपास का बनेगा। दूसरा जो स्टॉक है आज हम जिसके बारे में बात करेंगे वो है मारुति। मारुति में आज हमने एक अच्छा खासा करीब साढ़े छः परसेंट के आसपास का एक अपमूव देखा है और जिस तरह का एक ज़बरदस्त मोमेंटम स्टॉक में सुबह से ही डेवलप हुआ, तो वो देख के कहीं ना कहीं लग रहा है कि ये और भी कंटिन्यू होगा, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से अगर <coughs> इस स्टॉक को हम देखें तो ऑन द लोअर साइड सात हज़ार छः सौ, सात हज़ार सात सौ इस रेंज में एक अच्छा सपोर्ट स्टॉक हर बार ले रहा था और ऑन द हायर साइड इसके लिए करीब आठ हज़ार, आठ हज़ार एक सौ ये रिपीटेडली एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ था, लेकिन आज बिल्कुल डिसाइसिवली स्टॉक ने इसको सरपास कर दिया है और 8270 के आसपास इसका क्लोज है। तो एक साढ़े छः परसेंट की करीब करीब ज़बरदस्त एक अपमूव स्टॉक में एक सिंगल कैंडल हम देख सकते हैं कि पिछले कई दिनों की जो रेंज थी उसको सरपास करके एक ही दिन में स्टॉक ने एक अच्छा ब्रेकआउट दिया है।
तो लगता है कि ये मोमेंटम और भी कंटिन्यू होगा। ऑन द हायर साइड लगता है नियर टर्म में 8,800 से 9,000 तक के Target इसमें टेस्ट होते हुए हमको देखने को मिल सकते हैं अगर ये मोमेंटम और कंटिन्यू रहता है, जिसकी की प्रोबेबिलिटी बिल्कुल लग रही है पैटर्न को देखते हुए। और ऑन द लोअर साइड इस स्टॉक के लिए 7,700 800 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट बना रहेगा नियर टर्म में। और बिल्कुल महिंद्रा एंड महिंद्रा की तरह मारुति में भी एक पॉजिटिव सेटअप बना हुआ है, चार्ट वाइज, पैटर्न वाइज भी और मल्टीपल एवरेजेस के हिसाब से भी। तो ट्रेंड वाइज भी एक अच्छा एक उसका पैटर्न बना हुआ है। तो नेट नेट लगता है कि नियर टर्म में <coughs> ये दोनों स्टॉक्स में अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम बना रहेगा। दो स्टॉक्स ये बिल्कुल ट्रेडर्स शॉर्ट टर्म के लिए या थोड़े मीडियम टर्म के लिए इस पे ध्यान रख सकते हैं। एक है मारुति और दूसरा है महिंद्रा एंड महिंद्रा।